ओम शांति ओम शांति ओम शांति। आज बाबा कह रहे, मीठे बच्चे, तुम हो त्रिमूर्ति बाप के बच्चे, तुम त्रिमूर्ति बाप के बच्चे हो, त्रिमूर्ति बाबा नहीं है, त्रिमूर्ति बनाने वाले के बाप हैं वो। तो हम त्रिमूर्ति बाप के बच्चे हैं, तुम्हें अपने तीन कर्तव्य सदा याद रहे। ये हम लोगों को बनाया जा रहा त्रिमूर्ति और उनके वो पिता हैं। तो बाबा कहता है कि तुम्हें ये तीनों कर्तव्य याद होने चाहिए। क्या? स्थापना, विनाश, पालना। और ऐसे क्या बोलते हैं? स्थापना, पालना, तब विनाश। जबकि यहाँ बोला जा रहा है स्थापना, पालना, विनाश, तब पालना। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले अपने अंदर दैवी गुणों की स्थापना करना है, फिर बुराइयों का विनाश करना है, जो जो कमी कमजोरी दिखते जा रहा है ज्ञान का तीसरा नेत्र से देखते हुए अपने अंदर की बुराइयों का विनाश, उसके बाद हम दूसरों की पालना के निमित्त बनते हैं। तो ये तीनों कर्तव्य सदा याद होना चाहिए। प्रश्न है, देह अभिमान की कड़ी बीमारी लगने से कौन से कौन कौन से नुकसान होते हैं? अगर देह अभिमान का कड़ा बीमारी लग गया तो कौन कौन सा नुकसान होता है? उत्तर है, देह अभिमान वालों के अंदर जेलसी होती है। जेलसी के कारण आपस में लून पानी होते रहते हैं, प्यार से सेवा नहीं करते। हमेशा देखेंगे कि जेलसी के कारण ना, ये, मतलब, आ, हमेशा उसके क्या हो गया, तो बाबा कहता है जेलसी से क्या करते हैं, विघ्न पैदा करते हैं, हम इसको भी सेवा करने नहीं देंगे, तो कुछ ना कुछ एक दूसरे के प्रति घृणा द्वेष दिखाते हैं, उसके पास नहीं जाओ उसके, तो इससे क्या होता है, डिससर्विस हो जाता है। तो बाबा कहता है देह अभिमान का सबसे बड़ा है कि जेलसी फील करेगा, और जेलसी के कारण आपस में लून पानी होते रहते हैं। बाबा कहता है वे अगर दे जेलसी अंदर में रहेगा तो वो प्यार से सेवा नहीं करेंगे, प्यार से सेवा नहीं करेंगे, अंदर ही अंदर जलते रहेंगे, ये आगे क्यों, हम आगे क्यों नहीं, ये सब आ, आता रहेगा। दूसरा, वो बेपरवाह रहेंगे, उनको कोई परवाह नहीं, कौन क्या समझ रहा नहीं समझ रहा, बाबा का डिससर्विस हो रहा है, ये सब उनको कोई मतलब नहीं होगा। माया उन्हें बहुत धोखा देती रहती है, ऐसे में माया उन्हीं को धोखा देती, बोलते हैं ना कि जिसके लिए हम गड्ढा खोदते हैं उसमें हम खुद ही गिरते हैं। तो बाबा कहता उन्हें माया बहुत धोखा देती रहती है, पुरुषार्थ करते करते फाहा हो जाती हैं, जिस कारण पढ़ाई ही छूट जाती है। मेहनत लगता है ना, क्योंकि अंदर में गंदगी है और वो सोच रहे हैं कि हम अच्छे से सेवा करें, तो गंदगी वाला इंसान थोड़ी सेवा कर सकता है। तीसरा है, देह अभिमान के कारण दिल साफ नहीं, तो साफ दिल ना होने के कारण बाप के दिल पे नहीं चढ़ सकते। बाबा तो देख रहा ना, क्लियर करता है। देखिए बाबा तो एक ही चीज क्लियर कर रहा है कि कभी भी ये सब बीमारी नहीं लाना चाहिए। मूड ऑफ कर लेते हैं, उनका चेहरा ही बदल जाता है, मूड ऑफ भी कर लेते हैं तो चेहरा बदल जाता है। तो ये चार चीज बाबा बताया है कि देह अभिमान की कड़ी बीमारी है, इसको घड़ी घड़ी हमें चेक करना है।
ओम शांति। सिर्फ बाप को ही याद करते हो या कुछ और भी याद आता है? केवल बाप की याद आती है कि और भी कुछ याद आता है? बच्चों को स्थापना, विनाश, पालना तीनों की याद होनी चाहिए, क्योंकि साथ साथ इकट्ठा चलता है ना। जैसे बार बार हम मुरली सुनते हैं तो अंदर में पता चलता है मेरे अंदर कौन कौन सा कमी है, कौन कौन सी बीमारी है, खराबी है, विकार है, तो उसको विनाश भी करना है और दूसरों को भी बताते रहना। ये नहीं देह अभिमान में आकर के हम अपने बारे में ना बताएं, लोग क्या समझेंगे, ये भी एक बड़ा देह अभिमान है। तो जैसे कोई बैरिस्टरी पढ़ पढ़ते हैं तो उन्हें मालूम है ना, मैं बैरिस्टर ही बनूंगा, वकालत ही करूंगा, बैरिस्टर की पालना भी करेंगे, दूसरों को सिखाएंगे भी। जो भी पढ़ेगा उनकी एम तो आगे रहेगी ना, उनका लक्ष्य हमेशा वो फोटो लगा कर रखते हैं कि हमें ये बनना है। कोई डॉक्टर बनना चाहता है तो डॉक्टर के लिए बार बार देखते रहते हैं कि हम ये ये बनना है। तो बाबा भी हम लोगों को कहता है ना, लक्ष्मी नारायण बनना तो उसका फोटो लगा कर रखो। तुम जानते हो हम अभी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, पवित्र नई दुनिया स्थापन कर रहे हैं, इसमें योग बहुत जरूरी है। अभी बाबा कहता है ना कि हम बच्चे अपनी तैयारियां कर रहे हैं, अपने सतयुग में जो जो चीज करना है, जैसे कि पुष्पक विमान, तो पुष्पक विमान कैसे बनेगा? यहाँ पर जब हम मन रूपी विमान में बैठ कर एकदम शुद्ध पवित्र मन, क्योंकि वहां पर पुष्पक विमान एकदम साफ स्वच्छ होगा, तो यहाँ पर अगर मन बुद्धि को पवित्र बनाकर हम उड़कर चारों तरफ जाएंगे, सेवा करेंगे, मन बुद्धि से बिल्कुल स्वच्छ होकर, तो वहाँ पुष्पक विमान मिलेगा। तो यहाँ बाबा कहता है इसमें योग की बहुत जरूरत है। योग से ही हमारी आत्मा जो पतित बन गई है वो पावन बनेगी। तो हम पवित्र बनकर फिर पवित्र दुनिया में जाकर राज्य करेंगे। जितना हमारा मन बुद्धि पवित्र होगा उतना अच्छे से राज्य करेंगे। यह बुद्धि में आना चाहिए। सब इम्तिहानों में सबसे बड़ा इम्तिहान वह सब पढ़ाइयों से भी ऊंचा पढ़ाई यही पढ़ाई है जो भगवान पढ़ाते हैं। आप लाख डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, कुछ भी बन जाए, लेकिन सबसे ऊंचा पढ़ाई देवी देवता बनने की पढ़ाई जो भगवान स्वयं पढ़ाता है। तो पढ़ाइयाँ तो अनेक प्रकार की है ना, वह तो सब मनुष्य मनुष्य को लेकिन पढ़ाते हैं। वह सब पढ़ाइयाँ केवल इसी दुनिया के लिए हैं। पढ़कर फिर उनका फल यहाँ ही पा लेते हैं। जैसे डॉक्टर का पढ़ाई कर रहे हैं तो इसी जन्म में मिल जाएगा उनको। तुम बच्चे जानते हो इस बेहद की पढ़ाई का फल हमको नई दुनिया में मिलेगा। इस दुनिया में आंतरिक सुख मिलेगा, लेकिन जो पोस्ट है वो मिलेगा सतयुग त्रेता युग में। तो वह नई दुनिया को दूर नहीं। अब वह बाबा कहता अब ये नई दुनिया दूर नहीं है, अभी संगम युग है, नई दुनिया में ही हमको राज्य करना है। यहाँ बैठे हो तो बुद्धि में सब याद होना चाहिए। क्या क्या? स्थापना, पालना, विनाश, नई दुनिया, बाबा, अपना घर, सब कुछ याद होना चाहिए। बाप की याद से ही आत्मा पवित्र बनती जाएगी। जितना हम बाबा को याद करेंगे बहुत प्यार से, उतना ज्यादा हम स्वच्छ होते जाएंगे। क्योंकि अंदर में एक डर भी होगा ना कि भगवान हमारे अंतर की भावना को भी जान रहा है, तो हम अगर गलत सोच रहे हैं तो गलत का भी फल निकलेगा।
तो फिर यह भी याद रखना है कि हम पवित्र बनेंगे, फिर इस इम्प्योर दुनिया का विनाश तो ज़रूर होगा। जब हम पवित्र बनेंगे तो हमारे अंदर जो कमी कमज़ोरी वो स्वतः ही दूर होता चला जाएगा, उसको दूर करने का मेहनत नहीं लगेगा। दिखेगा कि हाँ ये कमी है, उसको हम तुरंत लग जाएँगे कि नहीं, इसको हटाना है, इसको हटाना है। तो अभी तो पवित्र नहीं बनेंगे, बहुत, तुम बहुत थोड़े हो जिनमें ताकत है। सब में ये ताकत है। सब सोचते हैं कि हम बाबा बोला और हमें कर लेना है। बस वो लोग, बहुत लोग ऐसे हैं जो केवल अपनी दुख से निकलने के लिए आते हैं। बहुत लोग ऐसे हैं जो केवल सुनने का रस लेने के लिए आते हैं कि चलो बहुत अच्छा लग रहा है सुनने में बस। लेकिन ये सोच कर नहीं आते कि हाँ भगवान का पढ़ाई, भगवान हमें क्या कह रहा, हमको कर लेना है। तो तुम्हारे में भी नंबरवार ताकत अनुसार सूर्यवंशी चंद्रवंशी बनते हैं ना, तो ताकत तो हर बात में चाहिए। आप कुछ भी करेंगे तो ताकत तो चाहिए ना। खाना भी बना रहे तो ताकत नहीं चाहिए, बिज़नेस कर रहे तो ताकत नहीं चाहिए, सबके लिए ताकत चाहिए। तो यह ईश्वरीय माइट है, इनको योग बल की माइट कहा जाता है। अब ये जो ताकत है, लोग तो शरीर का बल से काम करते हैं और यहाँ पर बाबा हम लोगों को परमात्मा बल दे रहा है, मतलब आत्मिक शक्ति को बढ़ा रहा है। तो बाकी सब जिस्मानी माइट है, यह है रूहानी माइट। अब देखते हैं ना कि भीम को इसी रूप का दिखाया गया है, भीम का आत्मबल दिखाया गया, लेकिन एक नाटकों में क्या दिखा दिया गया, लंबा चौड़ा व्यक्ति है जो बहुत शक्तिशाली है। अभी भी तो बहुत लोग ऐसे हैं शक्ति देखने में, लेकिन मन से इतने कमज़ोर कि आप उनको रोता हुआ पाएँगे, हाँ रोता हुआ पाएँगे। तो ये क्या है, ये ताकत तो नहीं, आत्मबल की बात हो रही है, आत्मा की माइट की बात हो रही है। तो बाप कल्प कल्प कहते, हे बच्चों माँ में कम याद करो, मुझे एक को याद करो, मुझे एक को सर्वशक्तिमान बाप को याद करो। क्यों बोलता बाबा एक को याद करने के लिए? एक लड़की थी, वो हाथ में चूड़ी पहनी थी और वो है ना चक्की में आटा घिस रही थी, तो घिस रही थी तो बड़ा चूड़ी आवाज करता, ऐसे भी देखते चूड़ी आवाज कर रहा था, तो क्या कि एक एक चूड़ी करके उतारने लगी। लास्ट में दोनों हाथ में दो दो चूड़ी रखी, दो चूड़ी रखी तो भी देखी हल्का हल्का आवाज कर ही रहा है, तो फिर एक चूड़ी कर दी। अब देखी कि कोई आवाज नहीं है, तो एक में आवाज नहीं होता है और दस ठो में आवाज होता है। अभी अनेक धर्म बट गए हैं, अब उस धर्म में कुछ कहा जाता है, उस धर्म में कुछ कहा जाता है, लोग मुंझ गए हैं। अभी एक परमपिता परमात्मा आकर हमें ज्ञान देता है, बच्चे एक को याद करो। हालाँकि जितने भी धर्म स्थापक है सब बोल कर गए हैं कि सबका मालिक एक, लेकिन हम लोगों का दिल नहीं माना ना। क्यों नहीं दिल माना? इधर से थोड़ा देर हो गया पूरा करने में भगवान को, तो चलो उसको जल्दी से पूज लेते हैं, हो सकता है जल्दी मिल जाए उससे, उससे नहीं मिला तो उसको पूज लेते, और लास्ट में क्या हो गया, सबको पूजते चलो, है ना, तो किसी से तो पूरा हो जाए।
तो बाबा कहते हैं, हे बच्चों, माँ में कम याद करो, मुझे एक को याद करो। वह तो एक बाप है, उनको याद करने से आत्मा पवित्र बनेगी। ये बहुत अच्छी अच्छी बातें जिसको धारण करने की है, जिनको निश्चय ही नहीं कि हमने चौरासी जन्म लिए, उनकी बुद्धि में ये सब ज्ञान नहीं बैठेगा। जिनको निश्चय नहीं है ना, वो ये ज्ञान को नहीं समझेंगे, वो केवल कन रस लेंगे, बहुत अच्छा लग रहा, बहुत अच्छा लग रहा, बस। जो सतो प्रधान दुनिया में आए थे वही तमो प्रधान में आए। जो पहले जन्म लिया, जो बच्चा सबसे पहले जन्म लिया, वो लास्ट में सबसे पहले बूढ़ा होगा कि नहीं? उसी तरह हम आत्माएँ भी सबसे पहले सतयुग में आई, तो हम सबसे ज्यादा खराब बन गए। अब सबसे ज्यादा जो खराब है ना, वही सबसे अच्छा बनता है। तो इसलिए कभी नहीं सोचना चाहिए। शिवाली दीदी का कल सुन रहे थे तो वो भी बोली कि नॉनवेज हमको बहुत पसंद था। अब उनकी मम्मी ज्ञान में चलती थी ना, तो उनकी मम्मी अपनी मम्मी को बोलती थी, तुम भल मत खाओ, मेरे लिए तुम बनाओ, मेरे लिए बनाओ, बताती है। तो अब तक क्या था, हम लोग भी खाते पीते थे बहुत ज़्यादा, लेकिन मन में आता था काश नहीं खाते तो अच्छा रहता, लेकिन खा कर छोड़ना ये बहुत बड़ी बात है। जो नहीं खाया है उसका तो कोई बात ही नहीं, चलो कभी खाया ही नहीं है। तो हम ही लोग सबसे ज़्यादा विकारी बने हैं और सबसे ज़्यादा निर्विकारी भी बनना है। तो कितना आसानी से छूट गया। बाबा का ज्ञान के बाद एक बार भी उसको देखना तक पसंद नहीं किए। बाबा का ज्ञान मिला तो कि भगवान मिला, क्यों खाना ये सब, क्या मिल गया इससे? तो वही आकर बहुत जल्दी निश्चय बुद्धि बनेंगे। तो इससे पता पड़ता है कि हम हैं चौरासी जन्म लेने वाली आत्मा है, एक झटके में सब कुछ छोड़ते चले जा रहे हैं। नॉनवेज नहीं खाना, लहसुन प्याज नहीं खाना, सब कुछ अपनाने लगे। अगर कुछ भी नहीं समझते हैं तो पूछना चाहिए, तुम तुम्हें कुछ समझ में आ रहा? पूरी रीति समझे तो बाप को भी याद करें, समझेंगे नहीं तो याद भी नहीं कर सकेंगे। यह तो सीधी बात बाबा क्लियर करता है, सब कुछ तो एकदम मतलब घुमा फिरा के तो बाबा नहीं बोलता है, क्लियर बोल देता है। तुम करो या ना करो तुम्हारा भाग्य जाने। हम आत्माएँ जो सतो प्रधान थी वही फिर तमो प्रधान बनी है। जिनको यह संशय होगा कि कैसे समझे हम चौरासी जन्म लेते हैं। अभी कल ही एक माता पूछ रही थी कि लोग बोल रहा ना कि चौरासी जन्म को सिद्ध करके बताइए, तो बाबा बोलता है जिसको संशय है कि हम चौरासी जन्म लेते हैं भी हैं या नहीं, वह बाप से कल्प पहले वर्षा लिया है, वह पढ़ाई में पूरा ध्यान ही नहीं देंगे। अगर जिनको संशय होगा कि चौरासी जन्म नहीं लेते हैं या लेते हैं पता नहीं, या फिर बाप कल्प पहले भी आया है पढ़ाने, तो वो चौरासी जन्म नहीं लेते, इसीलिए वो लोग से बाबा कहता ना कि बहस में नहीं पढ़ना है, जो लेंगे वो निश्चय बुद्धि तुरंत हो जाएँगे, हाँ हाँ हम जानते हैं चौरासी जन्म ही होता होगा, ऐसा बोलेंगे। क्यों? क्योंकि उनके अंदर में विश्वास, जो पूरा घर घूम के आए ना, तो जैसे कोई घर घूमे हुए हैं और बहुत साल के बाद हम गए उस घर में, तो जैसे ही दरवाजा के पास पहुंचेंगे ना, पूरे घर का नक्शा हमारे में आ जाता है कि हम गए हैं। तो उसी तरह जब हम ज्ञान में आए, चौरासी जन्मों का नक्शा हमारे अंदर घूमने लगेगा कि हम लिए हैं चौरासी जन्म, उनको ज्यादा बोलने की दरकार होगी नहीं। तो समझा जाता है इनकी तकदीर में नहीं है। तो हमें बोलते हैं ना बाबा कि बर्तन देखकर, पात्र देखकर कुछ भी दो। तो कल्प पहले भी नहीं समझा था, इसीलिए याद नहीं कर सकेंगे। यह है ही भविष्य के लिए पढ़ाई। नहीं पढ़ते हैं तो समझा जाता है कल्प कल्प नहीं पढ़ते हैं, पढ़ते थे अथवा थोड़ी मार्क्स से पास हुए थे, समझा जाता ना कोई नहीं पढ़ पा रहा, तो समझा जाता ये नहीं पढ़ा होगा, कल्प पहले भी नहीं पढ़ा होगा। तो बाबा तो बोलता है ना राजधानी स्थापन हो रही है, कोई राजा बनेगा, कोई महाराजा बनेगा, कोई साहूकार, कोई दास दासी, कोई प्रजा। तो हम चेक करें कि हम क्या बनने वाले हैं। तो अपनी स्थिति से पता पड़ता है। स्कूल में बहुत फेल भी होते हैं ना, पास भी नंबरवार ही होते हैं। यह भी पढ़ाई है। यहाँ फेल होंगे तो क्या पद मिलेगा, यहाँ फेल होंगे तो त्रेता युग में चले जाएंगे, सतयुग में नहीं आएंगे फेल होंगे तो। तो यह भी पढ़ाई है, इसमें नंबरवार ही पास होंगे, सब नंबरवार पास होंगे। जो होशियार है वो पढ़कर फिर पढ़ाते भी रहेंगे, दूसरों को भी पढ़ाएंगे। बाप कहते मैं तुम बच्चों का सर्वेंट हूँ, तो हम बच्चों को भी क्या बन जाना है, अभी क्या बनना है, सर्वेंट। हमें भी सर्वेंट बनना है, सबकी सेवा करनी है। बच्चे भी कहते बाबा हम भी सर्वेंट हैं, हमें भी नौकर बनना है। तो हर एक बहन भाई का कल्याण करना है। तो कैसे, क्या समझकर कल्याण करना है? नौकर किसका बनना? अपने ही भाई बहनों का। पूरा विश्व की आत्माएं क्या हैं? हमारे भाई हैं। तो बाप हमारा कल्याण करता है, हम फिर औरों का करें, हमें फिर औरों का कल्याण करना है। सबको यह भी समझाना है कि बाप को याद करो, पाप कट जाएंगे। इसीलिए बाबा युक्ति कितना अच्छा दिया कि 24 घंटे बच्चे हर वक्त याद करो। नहाते हो तो सोचो बाबा नहा रहा है, हमें बहुत अच्छे से नहला रहा है, हम तो छोटा सा बच्चा है। ब्रह्मा बाबा कैसे अपना अनुभव सुनाते हैं कि हम तो छोटा सा बच्चा है, बाबा आप आ जाओ हमें नहाने के लिए। तो अब खाना खा रहे हैं तो आ जाओ माँ बनकर बाबा हमको खाना खिला दो। तो ऐसे ऐसे करके याद करना है हमें। तो जितना जितना जो बहुतों को पैगाम पहुंचाते हैं उनको बड़ा पैगंबर कहते हैं। जितना पैगाम भी पहुंचाते हैं, अनेकों तक पैगाम पहुंचाना है कि बाबा आया हुआ है, वो जुड़े या ना जुड़े पैगाम भी पहुंचा रहे हैं, जो निकला उसकी फिर सेवा भी करनी है। तो उनको ही महारथी अथवा घुड़सवार कहा जाता है, घुड़सवार कहा जाता है। प्यादे फिर प्रजा में चले जाते। प्यादे क्या है? प्रजा में चले जाते हैं। तो प्यादे कौन है? बस ज्ञान में चलने वाले, बस ज्ञान सुन रहे उतना ही काफी है, वो प्यादा बनेगा। फिर योग करेगा वो घुड़सवार, जो धारणा करेगा वो हाथी सवार, और जो चारों ही करेगा वो महारथी बनेगा।
तो इसमें भी बच्चे समझते कौन कौन साहूकार बन सकेंगे। यह ज्ञान बुद्धि में रहना चाहिए। कौन कौन साहूकार जो जितना अपना धन इस कार्य में सफल करते, अनेकों का कल्याण करने में लगाते हैं, तो बाबा कहता वो बहुत साहूकार बनेगा। इसलिए बाबा कहता ना, गरीबों का धन मैं लेता हूँ, गरीब निवाज हूँ। छप्पन भोग छोड़कर दुर्योधन का साग विदुर घर खाए, अभी भी गायन होता है ना। तो हम एक कना कना भी बाबा के यज्ञ में जमा करते हैं तो हमारा बहुत हो जाता है। और साहूकार सोचते हैं कि हम तो एक ही बार दे ही देंगे, तो एक ही बार देंगे, लेकिन वो अपनी हैसियत के हिसाब से थोड़ा सा देंगे। तो इसीलिए बाबा कहता है कि हमें ज्ञान बुद्धि में रख कर सब कुछ करना है। तुम बच्चे जो सेवा के लिए निमित्त बने हुए, सेवा के लिए ही जीवन दी हुई है, तो पद भी ऐसा पाओगे। जो निमित्त के लिए भी बाबा बोल रहा है कि अगर आप समर्पित हो गए हैं बाबा के इस यज्ञ में और जितना आप सेवा करते हैं उतना ऊंचा पद फिक्स है कि आपको मिलेगा ही मिलेगा। उन, उनको किसी की परवाह नहीं रहती कौन क्या बोलेगा नहीं बोलेगा, हमको बस सेवा करनी है, हमें सब जगह जाना है क्योंकि भगवान मेरा बड़ा है। मनुष्य अपने हाथ पांव वाला है ना, तो बांधा तो नहीं जा सकता है। बांधा जा सकता है क्या? अगर मनुष्य सोच ले कि हम आजाद हैं, हम कर सकते हैं, तो कोई उसको बांध सकता है? हम अपने मन के सूक्ष्म तारों द्वारा खुद बन जाते हैं विकारों के बंधन में। तो अपने को स्वतंत्र रख सकते हैं ना हम लोग, रख सकते हैं कि बंधे हुए हैं? रख सकते हैं। तो ऐसे क्यों बंधन में फंसूं? क्यों ना बाप से अमृत लेकर अमृत का दान करूं? अपने अंदर ये धारणा करना है कि हम क्यों फंसे, हमें बाबा से अमृत लेकर सबको अमृत पिलाना है। तो अमृत का दान करूं। मैं कोई रीढ़ बकरी हूँ थोड़ा ही हूँ जो कोई हमको बांध ले। भेड़ बकरी नहीं बनना है। बाबा हमेशा बोलता ना, शेर शेरनी बनो, तो हमेशा शेर शेरनी बनना है। शुरू में तुम बच्चों ने कैसे अपने को छुड़ाया ना, रड़ियां मारी, हाय हाय कर बैठ गए। तो तुम रड़ियां मारी मतलब जो माताएं बहनें बाबा के यज्ञ में आने लगी तो कितने लोग चिल्लाए, विरोध किए, एंटी पार्टी बने, हर तरह का पेपर में नाम आउट किया गया कि ऐसे करता है ऐसे करता है, लेकिन लास्ट में क्या किए, हाय हाय करके फिर बैठ गए, स्वीकार कर लिए। फिर तुम कहोगे हमको क्या परवाह, हमको तो स्वर्ग की स्थापना करनी है या ये काम बैठ करने हैं, हम लोगों को विरोध तो करना नहीं उनका, कोई विरोध करा तो हमें उनसे लड़ाई झगड़ा तो करना नहीं है। तो बाबा कहता है, बच्चे कहते हैं कि हमको तो स्वर्ग की स्थापना करनी है, हमको ये सब काम तो करना नहीं है। तो वह मस्ती चढ़ जाती है, जिसको मौलाई मस्ती कहा जाता है। ये है मौलाई मस्ती, बोलते हैं ना एकदम मगन हो जाना। आज एक चीज पढ़ रहे थे तो एक आदमी था वो धनुष बना रहा था, धनुष को सीधा करने में इतना ज्यादा एकाग्रता को एकाग्र मन कर लिया ना कि सामने से राजा सैनिक पार हुआ लेकिन वो देखा तक नहीं। पीछे से एक व्यक्ति आया तो बोला कि यहाँ से राजा पास हुआ, तो बोले पता नहीं मेरा ध्यान नहीं गया, गया कि नहीं, वहीं से गया लेकिन नहीं देखा। तो देखा कि कितनी एकाग्रता इसका काम पे के प्रति कि सामने से लोग गया लेकिन इस पर ध्यान नहीं गया, और हम लोग तुरंत इधर देखना उधर देखना चारों तरफ देखते रहते, एकाग्र मन कर ले। तो उनको मौलाई मस्ती कहा जाता है। हम मौला के मस्ताने हैं। तुम जानते हो मौला से हमको क्या प्राप्त होता है, मौला से क्या प्राप्त हो रहा है? मौला हमको पढ़ा रहे हैं। नाम तो उन, उनके बहुत है ना, बाबा कभी ईश्वर बोलता है, कभी कुछ बोलता है, कभी आज मौला बोल, बोल रहा है, कभी अलिफ बोलता है, अल्लाह बोलता है, परंतु कोई कोई नाम बहुत मीठे भी लगते हैं। मौला नाम भी बहुत अच्छा, मौलाई मस्ती तो अच्छा लगता है ना। तो अभी हम मौलाई मस्त रहें। बाप डायरेक्शन तो बहुत सिंपल देते हैं, बुद्धि भी समझती बरोबर। हम बाप को याद करते करते सतो प्रधान तो बन ही जाएँगे, तो विश्व के मालिक भी बनेंगे। जब हम पूरी तरह से याद कर रहे हैं और बाबा की बताई हुई श्रीमत पर चल रहे हैं तो हम तो विश्व के मालिक बनेंगे। तो यही तात लगी रहे अंदर में, अंदर में यही तात लगी रहे, एकदम बोलते हैं ना अजपा जाप रहे, मैं हूँ विश्व का मालिक, मुझे बनना है। तो बाबा कहता है ना गरीब ही ये ले सकते, कहे कि अमीरों को क्या होता है ना, ये चीज करना है, ये संभालना है, ये करना, बस उसी में लगे रहते हैं। गरीब के पास कुछ है ही नहीं जो संभाले, वो तो बस बाबा बाबा करेंगे। तो बाप को हरदम याद करना चाहिए। सामने बैठे हो ना, यहाँ से बाहर निकले भूल जाते हैं बहुत बच्चे। यहाँ जितना नशा है ना उतना बाहर नहीं रहता है, भूल जाते हैं। तुमको भूलना नहीं चाहिए, परंतु तकदीर में नहीं है तो क्या करेंगे, बाप को भूल जाते हैं। बच्चों के लिए म्यूजियम में और गांव-गांव में सेवा करने के लिए प्रबंध हो रहे हैं। जितना भी समय मिला है बाप को तो कहते हैं जल्दी जल्दी करो। अभी हम लोग को लगता है ना कहीं भी सेवा में जाए जल्दी से बच्चा निकल जाए, जल्दी निकल जाए, तो परंतु ड्रामा में जल्दी नहीं हो सकता है ना, जल्दी होगा। अब बच्चा जन्म लिया उसको बोलेंगे जल्दी से जवान हो जाओ तो होगा, टाइम लगेगा ना। तो बाप तो कहते ऐसी मशीनरी हो जो हाथ डाले और चीज तैयार हो जाए। ब्रह्मा बाबा बोल रहा है ये चीज कि लगता है ना ऐसा हो कि हाथ डाले और तैयार हो जाए। यह भी बाप समझाते हैं, मतलब ब्रह्मा बाबा भी अच्छे अच्छे बच्चों को माया नाक कान से अच्छी तरह से रीति से पकड़ती है, अच्छी तरह से नाक कान मतलब कान में कोई कुछ बोल दिया मूंझ गए, फिर कोई ऐसा विघ्न आ गया तो सांस लेना ही मुश्किल होने लगा। तो जो अपने को महावीर समझते हैं, महावीर आज बाबा उन बच्चों के लिए भी बोला जो महावीर समझते हैं, उन्हों को माया के तूफान बहुत आते हैं, फिर वह किसी की परवाह नहीं करते, छिपा लेते हैं।
अगर जैसे बहुत ऊंचा पद में है और अगर वो किसी बात में मूंझ गए हैं तो वो बताना नहीं चाहते हैं, क्यों? मेरी बदनामी हो जाएगी कि लोग क्या कहेंगे, इतना ऊंचा पद और इनके अंदर भी ये कमी है। तो बाबा कहते छिपा लेते हैं। आंतरिक दिल सच्ची नहीं होती उनकी, सच्चे दिल वाले ही स्कॉलरशिप लेकिन पाते, जो सच्चे दिल से अपनी कमियों को भी बता देते हैं वही स्कॉलरशिप लेते हैं। शैतानी दिल चल ना सके यहाँ पर, यहाँ शैतानी दिल चलेगा, अंदर में कड़वाहट है और बाहर में प्यार दिखाएंगे तो बाबा के सामने चलेगा। शैतानी दिल से अपने ही बेड़ा गर्क करती हैं। सबका शिव बाबा से काम है ना कि बहन भाइयों से? शिव बाबा से तो सच्चा रहना कि झूठा रहना है, लेकिन हम लोग भाई बहनों को दिखाने के लिए झूठा बन जाते हैं। तो यह तो तुम साक्षात्कार करते हो। ब्रह्मा को भी बनाने वाला है शिव बाबा। शिव बाबा को याद करे तब ऐसा बने। बाबा समझाते, माया बड़ी जबरदस्त है, जैसे चूहा काटता है ना तो मालूम नहीं पड़ता, देखते हैं ना पूरा चूहा, चूहा जो फूक मारता है ना तो एक केमिकल पैदा करता है और उससे ना वो जैसे सुन्न हो जाता है और उसके बाद पूरा कुतर देता है पैर, बहुतों का ऐसा देखी है, और ब्लड तक आ गया, और जब उसका सुन्नता खा खत्म होता है तब वो दर्द होता है। उसी तरह यहाँ भी माया कैसे धीरे धीरे पकड़ती है पता ही नहीं पड़ता। माया भी ऐसी मस्त चूही है जो आपको पहले तो बड़ा मजा से उठा उथलाएगी, खूब घुमाएगी फिराएगी। महारथियों को खबरदार रहना है। वह खुद समझते नहीं कि हमको माया ने गिरा दिया, नहीं समझ पाते हैं वो कि हम, हम तो जीत लेंगे, हम जा रहे हैं ना तो हम जीत लेंगे, हम जीत लेंगे, लेकिन माया गिरा देती है, लून पानी बना दिया। समझना चाहिए लून पानी होने से हम बाप की सेवा नहीं कर सकेंगे, अंदर ही अंदर दिल खाता रहेगा, जलते रहेंगे। देह अभिमान है तो जलती हैं, वह अवस्था तो है नहीं, याद का जौहर भरता नहीं, इसीलिए बहुत खबरदार रहना चाहिए। माया बड़ी तीखी है, जबकि तुम युद्ध के मैदान में हो तो माया भी छोड़ती नहीं, इसीलिए बहुत खबरदारी से चलना है। यहाँ पर आधा पौना तो खत्म कर देती है, किसी को पता भी नहीं पड़ता। देखिए मोह जाल ऐसा होता है कि हम उसमें इतना फंस जाते हैं कि बाबा का कुछ भी अच्छा नहीं लगता है, तो हमारा जितना पुरुषार्थ वो सारा खत्म कर देती है। कैसी अच्छी अच्छी नई नई भी पढ़कर बंद घर में बैठ जाते हैं। अच्छे अच्छे नामी ग्रामी पर भी माया का वार होता है, बंद घर मतलब देवभान के अंदर बैठ जाते हैं। समझते हैं कि गलत हो रहा है फिर भी बेपरवाह हो जाती हैं। थोड़ी बात में झट लून पानी भी बन पड़ते। अगर कुछ बोला है, बोले उनको कि देखिए यहाँ पर आपका गलती है, तो लून पानी सुनना भी पसंद नहीं करते। वो समझ रहे हैं कि मेरी गलती है तो सुनना भी पसंद नहीं करती। बाप समझाते देह अभिमान के कारण ही लून पानी होती है, स्वयं को धोखा देते हैं। बाप कहेंगे ये भी ड्रामा, ये भी ड्रामा है।
तो जो कुछ भी देखते कल्प पहले मिसल ड्रामा चलता रहता है, नीचे ऊपर अवस्था होती रहती है। कभी ग्रहचारी बैठती है, कभी अच्छी सेवा कर कर खुशखबरी भी लिखते हैं, ऊपर नीचे उनकी स्थिति होती रहती है, कभी हार कभी जीत। पांडवों की माया से कभी हार कभी जीत होती है, पांडवों की भी होती है। अच्छे अच्छे महारथी भी हिल जाते हैं, कई मर भी जाते हैं। इसीलिए जहाँ भी रहो बाप की याद में रहो और सेवा करते रहो। सेवा में याद रहेगा, बाबा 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 याद रहेगा। तो तुम निमित्त बने हुए हो सेवा के लिए, छोड़ नहीं देना। एक जगह है ना, नाम तो नहीं लेंगे, लेकिन एक जगह सेवा बोले पुरुषार्थ मेरा ढीला पड़ रहा तो ये Gita pathshala दो दो तीन दिन को बंद करते जा रहे हैं। तो ये क्या है कि मतलब खुद का पुरुषार्थ ठीक करने के लिए सेवा रोक दिए, जबकि सेवा से ही हम और तीव्र गति को पाती हैं। तो तुम अभी लड़ाई के मैदान में हो, जो बाहर वाले गृह घर गृहस्थ में रहने वाले हैं, यहाँ वालों से अच्छे तीखे चले जाते हैं। वहां रहने वालों का पुरुषार्थ ढीला हो रहा है और घर गृहस्थ में रहने वालों का तीखा चला जा रहा है। तो माया के साथ पूरी युद्ध चलती रहती है। सेकंड बाई सेकंड तुम्हारा कल्प पहले मिसल पाठ चलता आया है। तुम कहोगे इतना समय पास हो गया, क्या क्या हुआ? वह भी बुद्धि में है कि क्या क्या हुआ। अब इतना जितना समय हम ज्ञान में चले तो पता तो पड़ता ना कि हम कितना अच्छा से चले हैं। सारा ज्ञान बुद्धि में है। जैसे बाप में ज्ञान है, इस दादा में भी आना चाहिए। तो दादा भी समझाते ब्रह्मा बाबा, बाबा बोलते हैं तो जरूर दादा भी तो बोलते हैं बीच बीच में। तुम भी जानते हो कौन कौन अच्छे साफ दिल है। अब हम लोगों को भी तो पता पड़ता है ना कौन अच्छा है। तो दिल साफ वाले दिल पर चढ़ते हैं, उनमें लून पानी का स्वभाव नहीं रहता है, कोई लून पानी नहीं होते हैं, सदैव हर्षित रहते हैं, उनका मूड कभी फिरेगा नहीं। यहाँ तो बहुतों की मूड ही फिर जाती है, थोड़ी सी बातों में मूड खराब हो जाता है, बात मत पूछो। इस समय सभी कहते हैं हम पतित हैं ना, अभी पतित पावन बाप को बुलाया है, आकर पावन बनाओ। तो बाप कहते बच्चों मुझे याद करते रहो, तुम्हारे कपड़े साफ हो जाएंगे। तो साफ तो हो रहा है ना जो गंदगी है। मेरी श्रीमत पर चलो, श्रीमत पर न चलने वाले का कपड़ा साफ नहीं होता है। अगर श्रीमत पर नहीं चलेंगे तो साफ नहीं हो पाएंगे, तो आत्मा शुद्ध होती ही नहीं। बाप तो दिन रात इस पर जोर देते रहते, बच्चे देह भान को छोड़ो, देह भान को छोड़ो, अपने को आत्मा समझो। देह अभिमान में आने से तुम गुटखा खाते हो, मतलब गिरते जाते हो और ही दुख की फीलिंग होती है। जितना जितना ऊपर चढ़ते हो खुशनुमा होते जाते हो और हर्षित मुख रहता है। जितना जितना ऊपर चढ़ने का मतलब ना, जितना आत्मिक स्थिति में जाते हैं उतना हम खुशनुमा रहते हैं, बहुत हल्के रहते हैं। बाबा जानते हैं अच्छे अच्छे बच्चे, फर्स्ट क्लास बच्चे भी हैं, परंतु अंदरूनी हालत देखो, तो गल रहे हैं। बाबा कहता बहुत बच्चे जो ऊपर चढ़े हुए हैं, लेकिन अंदर का हालत देखिएगा ना तो गल रहे हैं। गल रहे मतलब देहभान में आ रहे हैं। देह अभिमान की आग जैसे गला रही है उनको, समझती नहीं कि यह बीमारी फिर कहाँ से आ गई। बाप कहते देह अभिमान में यह बीमारी आती है, देही अभिमानी को कोई बीमारी नहीं लगेगी। अगर वो देही अभिमानी होकर सब कुछ कर रहे, बच्चों की पालना कर रहे, घर परिवार संभाल रहे, सब कुछ कर रहे हैं, तो उनको देह अभिमान नहीं आएगा। बहुत अंदर में जलते रहते भी हैं, हम आगे नहीं बढ़ रहे, ये आगे क्यों, ये जलन भी गिरा देता है, जलना नहीं है किसी से। तो बाप कहते हैं बच्चे देही अभिमानी भव, पूछते हैं यह रोग क्यों लगा है, ये रोग क्यों लगा? तो बाप कहते ये देह अभिमान की बीमारी ऐसी है जो बात मत पूछो, ये रोग क्यों लगा जेलसी का, क्योंकि देह अभिमान में ना जेलसी आ ही जाता है, वो हमसे ऊपर। बाबा कहता है रीस करो, रेस करो, रे, रीस नहीं करो। लेकिन हम लोग क्या कहते हैं, रेस करने की जगह में रीस करने लगते हैं और इसी में हम नीचे गिरते जाते हैं और अंदर ही अंदर जलते रहते हैं, हम क्यों नहीं आगे बढ़ रहे, हम क्यों नहीं आगे बढ़ रहे। हमें अपना पुरुषार्थ देखना है कि अच्छे से मेरी स्थिति है। तो कोई की यह बीमारी लगती है तो एकदम चिड़चिड़ चिड़चिड़ करने लग जाती है, चिपक जाती है, ये बीमारी छोड़ती ही नहीं फिर। तो श्रीमत पर ना चले, अपने देह अभिमान में चलते हैं तो चोट बड़े जोर से लगती है। माया के पास तो बाबा के पास तो सारा समाचार आता है ना, कौन कैसे चल रहा है। माया जी कैसे एकदम नाक से पकड़कर गिरा देती है, बुद्धि बिल्कुल मार डालती है, संशय बुद्धि बन पड़ती है, अरे कहाँ कुछ हो रहा है, सब कुछ तो कर ही रहे, कहाँ ठीक हो रहा है। भगवान को बुलाती, आकर हम पत्थर बुद्धि को पारस बुद्धि बनाओ, और फिर उनके भी विरुद्ध हो जाती हैं, तो गति क्या होगी? मतलब नहीं ठीक होने लगता है ना, तो अपना कमजोरी नहीं देखते हैं और भगवान को बोलते हैं कि भगवान क्यों नहीं ठीक हो रहा है, इतना तो भगवान भगवान कर रहे हैं। अरे अपनी कमी कमजोरी को तो पहले मिटाओ। तो एकदम नाक से गिरा देती है, पत्थर बुद्धि बना देती है। तो बच्चों को यहाँ बैठे या खुशी रहनी चाहिए। Student life is the best life. Student life माना बेफिक्र, कोई चिंता फिक्र नहीं, बाप दे रहा है ट्यूशन का फीस, स्कूल का फीस, तुम करते जाओ, बे चिंता मत करो कैसे होगा क्या होगा। तो बाप कहते हैं इनसे और कोई पढ़ाई ऊंची है क्या बताओ, जो तुम्हारा ध्यान माया की तरफ जाती है। दी बेस्ट है तो 21 जन्मों का फल भी देती है। तो ऐसी पढ़ाई में कितना अटेंशन देना चाहिए। कोई तो बिल्कुल अटेंशन नहीं देते, सुनते और फिर चले जाते हैं। तो हमें दिन भर अटेंशन देना है। माया नाक कान एकदम काट लेती है, नाक भी काट लेती है, कान भी काट लेती है, मतलब सब कुछ छीन लेती है, ज्ञान भी छीन लेती है, योग भी छीन लेती है। तो बाप खुद कहते हैं आधा कल्प इनका राज्य चलता है, इतनी आसानी से तो छोड़ेगी नहीं, ऐसा पकड़ लेती जो बात मत पूछो। इसीलिए खबरदार रहना है माया से।
एक दो को सावधान करते रहना है। शिव बाबा को याद करो, नहीं तो माया कान नाक काट लेगी। फिर कोई काम के नहीं रहोगे, ना माया के अच्छा से बन पाओगे, ना बाबा के। बहुत समझते भी हैं कि हम लक्ष्मी नारायण का पद पाएं, इम्पॉसिबल है। बाबा एकदम क्लियर कर रहा है कि अगर आपके अंदर देह अभिमान है तो इम्पॉसिबल है कि आप लक्ष्मी नारायण का पद पाएंगे। थक कर फाहा हो जाते हैं, माया से हार खाकर एकदम कीचड़े में जाकर गिरते हैं। देखो हमारी बुद्धि बिगड़ती है तो समझना चाहिए माया ने नाक कान से पकड़ा है। याद की यात्रा में बहुत बल है, बहुत खुशी भरी हुई रहती है। जब हम बाबा को याद करते हैं तो बहुत खुशी होती है। कहते हैं खुशी जैसी खुराक नहीं। देखिए अगर रो कर चिंता में आंसू बहाते तो आप कमजोर हो रहे हैं, बीमार हो रहे हैं, लेकिन अगर प्यार में आंसू बहा रहे हैं तो आपको ताकत मिलता है। दोनों ही आंसू है, लेकिन अंतर है दोनों में। तो दुकान में ग्राहक आते रहते हैं, कमाई होती रहती है, तो कभी उनको थकावट होगी? ग्राहक आता रहेगा तो बहुत खुशी होगा ना, थकावट दूर हो गया, तो भूख भी नहीं लगेगा, भूख भी मर जाएगा, बड़ी खुशी में रहते हैं। तुमको तो बेशुमार धन मिलता है, तुम्हें तो बहुत खुशी रहनी चाहिए। देखना चाहिए हमारी चलन दैवी है या आसुरी, देने का संस्कार है कि छीनने का संस्कार है। समय बहुत थोड़ा, अकाली मृत्यु की भी जैसे रेस चलती है ना, अकाली मृत्यु की देख रहे कितना जल्दी जल्दी लोग, कभी एक्सीडेंट हो रहा, कभी कुछ हो रहा, मर रहा लोग। एक्सीडेंट आदि देखो कितने होते रहते हैं। तमो प्रधान बुद्धि हो जाती है। बरसात जोर से पड़ेगी उनको भी कुदरती एक्सीडेंट ही कहेंगे। आज जोर से बरसात हुआ, बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, ये सब क्या है? कुदरती एक्सीडेंट है। मौत सामने आया कि आया, समझते भी एटॉमिक बॉम्ब्स की लड़ाई छिड़ जाएगी। ऐसे ऐसे खौफनाक काम करेंगे, तंग कर देंगे, फिर लड़ाई भी छिड़ जाएगी। बहुत ऐसा काम करेगा जिससे एक दूसरे सभी देश आपस में उलझ जाएंगे और एक दूसरे पे बम्स फेंक देंगे, फिर कुछ नहीं बचेगा। अच्छा, मीठे मीठे सीखी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए आज मुख्य सारे मौलाई मस्ती में रहकर स्वयं को स्वतंत्र बनाना, बंधन में नहीं बांधना है, किसी भी बंधन में नहीं बंधना है। मोह जाल में बंध जाते ना, पति है, परिवार है, बच्चा है, धन है। माया चूही से बहुत बहुत संभाल करनी है, खबरदार रहना है। दिल में कभी भी शैतानी ख्याल ना आए, कभी भी शैतानी ख्याल ना आए, उसको नीचे गिरा दे, उसको ऐसे बोल दे, उसको ऐसा कर दे, कुछ नहीं। बाप द्वारा जो बेशुमार ज्ञान का धन मिलता है उनकी खुशी में रहना है। इस कमाई में कभी भी संशय बुद्धि बनकर थकना नहीं है। संशय बुद्धि बन पड़ते ना कि कहाँ ठीक हो रहा है, तो ये भी संशय बुद्धि, अरे बाबा क्या बोला कि जैसे आप किसी जन्म में गलत किए हैं और वो सूद ब्याज जमा होते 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 पद्मा गुना हो गया। जब आप बाबा को याद करते हैं, क्षमा याचना करते हैं तो आपका सारा सूद ब्याज खत्म कर देगा बाबा, लेकिन मूल नहीं खत्म करेगा, मूल तो आपको भोगना ही पड़ेगा। तो इसीलिए अगर भोगना आता भी है तो खुशी खुशी उसको चुकतू करे। इसी के लिए गायन है, पर्वत को राई, राई को रुई बना दो। तो रुई बनाना मतलब बाबा को याद करके पार कर लेना है, थकना नहीं है। Student life is the best. अभी बाबा के हम स्टूडेंट बने हैं। स्टूडेंट कैसा होता है? एकदम निश्चिंत होता है, माँ बाप देगा पूरा कर देगा, बस हमको पढ़ना है, तो हमें भी केवल पढ़ना है। इसीलिए पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना। अगर स्टूडेंट लाइफ में ही लड़का लड़की के चक्कर में पड़ जाए, लड़की लड़का के चक्कर में पड़ जाए, तो वो अपना लाइफ अच्छा बना पाएगा? नहीं बना पाएगा। इसलिए देह भान की नींद में नहीं सोना है। वरदान सदा अलर्ट रहो, सभी की आशाओं को पूर्ण करने वाले मास्टर मुक्ति जीवन मुक्ति दाता बनो। बाबा कहता अलर्ट रहो तुम माया से, अगर तुम अलर्ट हो तो सबको मुक्ति जीवन मुक्ति का रास्ता दिखा सकते हो। अगर हम खुद ही फंस जाएं, हम दूसरों को रास्ता दिखा सकेंगे? नहीं। तो अभी सभी बच्चों में यह शुभ संकल्प इमर्ज हो जाने चाहिए कि सभी की आशाओं को पूर्ण करना है, सबकी आशाओं को। कोई सुख चाहता है, कोई शांति चाहता है, कोई प्यार चाहता है, इस तरह से जो जो चाहता है हमें उसको देना है। सबकी इच्छा है कि जन्म मरण से ही मुक्त हो जाए। बहुत दुख होता है तो बोलते हैं ना, हम जन्म मरण से मुक्त हो जाए। उसका भी अनुभव करवाओ, उसका भी अनुभव करवाए। एक बहुत बार बहुत सारी बहनों का भी अनुभव है, भाई बहनों का, कि एक बार ना एक, एक थी बेटी थी और उसकी माँ बहुत बीमार थी, महीनों दिन से पड़ी हुई थी, महीनों दिन से, और बोल रही थी ना कि देखिए ना बहुत कष्ट झेल रही है, बहुत कष्ट झेल रही है। तो बोले कि ऐसे क्यों बोल रहे, बहुत कष्ट झेल रही है, बोली कि वो मुक्त हो रही है। वो ये नहीं बोली कि शरीर से मुक्त, आप ये बोली दुख बीमारियों से मुक्त हो रही है, ये बोलना हम लोगों को। और तुरंत जैसे ही दोपहर में बोले कि मुक्त हो रही है, शाम को पता चलता है कि वो शरीर छोड़ दी तुरंत। तो हमारे द्वारा जो वाइब्रेशन जाता है वो पूर्ण होता है। तो इसीलिए बाबा कहता अनुभव भी करवाओ कि देखो कैसे संकल्प से सिद्धि हो रही है। इसके लिए अपनी शक्तिशाली सतो प्रधान वाइब्रेशन से प्रकृति और मनुष्य आत्माओं की वृत्तियों को भी चेंज करो। अगर कोई हमारे लिए गलत सोच रहा है तो आप उसको इतना अच्छा अच्छा भेजिए, इतना अच्छा अच्छा कि उसका वृत्ति भी चेंज हो जाए, उसका सोच हमारे प्रति अच्छा हो जाए। तो मास्टर दाता बनकर हर आत्माओं की आस पूर्ण करो, हर एक आत्मा की आस पूरी करनी है। मुक्ति जीवन मुक्ति का दान दो। यह जिम्मेवारी की स्मृति आपको सदा अलर्ट बना देगी। अगर ये जिम्मेवारी आप लेते हैं तो माया कभी आपको धोखा नहीं देगी, अलर्ट कर देगी।
स्लोगन है, मुरलीधर की मुरली पर देह की भी सुध बुध भूलने वाले ही सच्चे गोप गोपिका हैं। मुरलीधर की मुरली पर देह की सुध बुध, मतलब मुरलीधर कौन है? शिव बाबा। और शिव बाबा की ये जो ज्ञान मुरली चल रही है उसको, उसको सुनते हुए हमें सुध बुध खो देना है, मतलब देहभान को ही किनारा एकदम खत्म कर देना है। तो ऐसी सच्ची गोपिका हमें बनना है, सच्ची सच्ची गोपिका बनना है। ओम शांति।